नमस्कार दोस्तों, आप सभी किसान भाइयों का स्वागत है हमारे इस YouTube channel digital खेती में। और आज हम यहाँ पे बात करेंगे MCH की कुछ कपास के बारे में, उसकी विभिन्न उन्नत जो किस्में रहती हैं BT उनके बारे में, और दूसरा कुछ ब्रांडेड कंपनियों के बारे में जो बाज़ार में कपास बेचती हैं उन सब के बारे में आज हम यहाँ पे चर्चा करेंगे। जो MCH कपास रहता है वो हिर्सुटम टाइप का कपास रहता है और उसके जो रेशे की लंबाई रहती है वो थोड़ी कम रहती है। एक और कपास आती है DCH type की, उसकी तुलना में उसके जो रेशा है उसकी लंबाई कम रहती है। MCH का जो रेशा रहता है वो ज़्यादा सफ़ेद रहता है और MCH की जितनी भी वैरायटी आती है वो सभी कम मध्यम अवधि की रहती हैं DCH की तुलना में। तो बहुत सारे लोग जो कपास उगाते हैं MCH वाली, वो बाद में गेहूं भी लगा सकते हैं। और कपास के अगर रेट की बात करें तो इसका जो रेट रहता है वो थोड़ा कम रहता है DCH की तुलना में। जैसे उसका भाव 6000 या 7000 रुपये क्विंटल है तो इसका भाव 5000 5500 रुपये क्विंटल रहता है। इस तरह की MCH कपास रहती है। तो मैं अब आपको बताने वाला हूँ कुछ नई वैरायटियों के बारे में और कपास की ब्रांडेड कंपनियों के बारे में। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं, ये बायोसीड की बिंदास कपास है। इनका ब्रांड नेम है बिंदास। ये BT2 कपास है MCH में। और अगर हम बायोसीड कंपनी की बात करें तो ये बहुत ही अच्छी कंपनी है बीज में। BT2 कपास का मतलब ये होता है कि उसमें जो कीड़े हैं वो कम आते हैं, केवल सकिंग पेस्ट आते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके बारे में पूरा लिखा हुआ है कि इस पैकेट की पैकिंग कब की गई है, इसकी डेट, टेस्टिंग डेट कब की है, पैकेट का रेट क्या क्या है, ये सब के बारे में जानकारी लिखी हुई है। और नीचे आप देखेंगे तो जो कपास का जो बीज रहता है उसकी प्योरिटी परसेंटेज कितनी है, उसमें अंकुरण प्रतिशत कितना रहता है, और जो पैकेट का वेट है 450 ग्राम, उसके बारे में पूरी जानकारी लिखी हुई है। ये दो तरह का कपास रहता है, एक 450 ग्राम का पैकेट BT कपास जो खेत में बोया जाता है, इसको कौन से केमिकल से ट्रीट किया गया है इसके बारे में जानकारी लिखी हुई है। जितने भी कंपनियों के बीजों के पैकेट आते हैं वो हमेशा किसी न किसी केमिकल से ट्रीट रहते हैं। यहाँ पे ये जीन के बारे में लिखा हुआ है कि BT2 कपास में कौन से जीन पाए जाते हैं, Cry AC1 और Cry2AB, ये दो प्रकार के जीन रहते हैं जो इल्लियों को कंट्रोल करते हैं। और ये GAC का अप्रूवल है जो BT cotton को बेचने के लिए बाज़ार में अप्रूवल देती है। इसकी डेट लिखी हुई है कि ये कौन सी तारीख को इसका दिया हुआ है अप्रूवल। ये दोनों जोनों में अलग अलग रहती है, सेंट्रल जोन में अलग रहती है और साउथ जोन में अलग रहती है। ये जो पैकेट है वो दोनों जोन में बेचने के लिए है। तो इसमें दोनों तरह की परमिशन या अप्रूवल मिला हुआ है। और ये यहाँ पे इसका डिस्टेंस लिखा हुआ है कि लाइन से लाइन और पेड़ से पेड़ की दूरी कितनी रखी जाती है जब इसकी बुवाई की जाती है या रोपाई की जाती है। तो हैवी सॉइल में बात करेंगे तो 120 सेंटीमीटर लाइन से लाइन और 60 सेंटीमीटर पेड़ से पेड़। नीचे इसका खाद की मात्रा लिखी हुई है कि कैसे कैसे आपको खाद इस्तेमाल करना है। 30-30 kg NPK लिखा हुआ है बुवाई के टाइम पे, और 24-24 kg फिर दोबारा से लिखा हुआ है कि आप इसको 30 दिन बाद और 60 दिन बाद देना है। और 2 फॉलियर स्प्रे करना है 19-19 के। तो ये पैकेट पर पूरी जानकारी लिखी रहती है कृषि कार्यमाला के बारे में, या तो ये पैकेट के ऊपर लिखी रहेगी या पैकेट के अंदर आपको लीफलेट मिल जाएगा, उसमें ये जानकारी रहती है, वहाँ से किसान भाई इसको पढ़ सकते हैं। और इसमें 30 दिन के बाद सकिंग पेस्ट का अटैक आता है, आपको रस चूसने वाले कीड़ों का नियंत्रण करना रहता है। बहुत सारी दवाइयाँ आती हैं बाज़ार में, आप कोई सी भी दवाई का इस्तेमाल करके उनको कंट्रोल कर सकते हैं। एक और इम्पोर्टेंट एक्टिविटी होती है निपिंग, जो फसल बोने के 70 से 80 दिनों के बाद होती है और 5-6 फीट का जब प्लांट रहता है तो ऊपर से उसको थोड़ा सा तोड़ दिया जाता है, तो उसकी ब्रांचिंग अच्छी होगी। और ये जो पैकेट है 450 ग्राम का, ये 0.2 हेक्टेयर के लिए पर्याप्त है, यानी लगभग 1 बीघा के लिए आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं इसके बीज को। और अगर आप 1 हेक्टेयर में लगा रहे हैं तो आपको लगभग 5 पैकेट की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये पूरा डिस्क्रिप्शन रहता है कपास के बारे में, उसके ऊपर लिखा हुआ, किसान भाइयों को वो ज़रूर पढ़ना चाहिए जब वो बीज खरीदने जा रहे हैं तो। दूसरा एक और आता है जेके कंपनी का पास पास करके इनका ब्रांड नेम है, वो भी BT2 कपास रहता है। जेके कंपनी भी अच्छी है, उसका भी किसान भाई बीज लगा सकते हैं। इस कंपनी के और भी कपास के पैकेट आते हैं दूसरे नाम से, वो भी आप खरीद सकते हैं। ये भी अच्छा कपास है पास पास। मैं यहाँ पे आपको कंपनियों के कुछ कपास के बारे में बता रहा हूँ, उनकी और भी किस्में आती हैं जिनको आप ला के लगा सकते हैं। ये इसकी भी यहाँ पर सीड की वैरायटी का नाम लिखा हुआ है, डिटेल लिखी हुई है, अंकुरण प्रतिशत, भौतिक शुद्धता, डेट ऑफ पैकिंग, इसको टेस्ट कब किया गया है, इसके बारे में पूरी जानकारी यहाँ पे लिखी हुई है। पैकेट का रेट भी लिखा हुआ है कि ये एक पैकेट 730 रुपये का आता है। एक और वैरायटी है न्यूजीवीडू की मल्लिका, जिसका नाम NCS 207 BTB है। ये भी BT2 कपास है और न्यूजीवीडू कंपनी भी बहुत अच्छी है। अगर आप इसका भी बीज लगाते हैं तो आपको उत्पादन बहुत बढ़िया आएगा। ये जीन यहाँ पे लिखे हुए हैं, सब में एक ही टाइप के जीन आते हैं लगभग, और GEAC से सबको अप्रूवल लेना पड़ता है। तो न्यूजीवीडू की भी आप वैरायटी लगाएंगे तो आपको उत्पादन बहुत बढ़िया आएगा। ये भी कॉटन में अच्छी कंपनी है।
यहाँ पे इसके बीज की डिटेल लिखी हुई है अन्य कपासों की तरह ही। इसका रेट थोड़ा कम है, ये 635 रुपये लिखा हुआ है, तो अच्छा है। वैसे जो गवर्नमेंट से अप्रूव रेट है वो 730 रुपये पर पैकेट का रेट है, उससे कम रख सकते हैं अगर कंपनी चाहे तो, उससे ज़्यादा नहीं रख सकते। ये गवर्नमेंट का नियम है जो सीड एक्ट के थ्रू कंट्रोल करती है बीज उत्पादन को या बीजों के बेचने को। ये यहाँ पे कस्टमर केयर नंबर और कस्टमर केयर ईमेल लिखा हुआ है। अगर कोई दिक्कत है या आप कुछ और जानना चाहते हैं कपास के इस बीज के बारे में तो आप इनसे संपर्क कर सकते हैं नंबर पे या मेल आईडी पे। ये लगभग जानकारी सभी पैकेटों के ऊपर लिखी रहती है। ये यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये वैलिड कब तक है, यानी कि इसका एक्सपायरी कब होगा, इसके बारे में जानकारी दी हुई है। ये यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी एक्सपायरी, इसके पैकेट का रेट। एक और न्यूजीवीडू सीड कंपनी की कपास आती है भक्ति के नाम से, ये भी अच्छा कपास है MCH में और इसका उत्पादन भी ठीक रहता है। ये कपास भी किसान भाई लगा सकते हैं अगर उनको उनके बाज़ार में उपलब्ध होती है तो। जो भी कंपनी आपको बता रहे हैं उनकी बहुत सारी कपास आती हैं, तो ये ब्रांडेड कंपनियाँ हैं। अगर इनका कपास आप लगाएंगे तो आपको उत्पादन बहुत बढ़िया आएगा। एक यहाँ पे उन्होंने लिखा हुआ है कि अभी जो समस्या आ रही है बीटी में वो कभी कभी पिंक बॉल वर्म की आती है, तो उसको किसानों को अच्छी तरह से नियंत्रण करना चाहिए। बाकी और दूसरी जो इल्लियाँ हैं वो BT2 में नहीं आती हैं, केवल रस चूसने वाले कीड़े लगते हैं, उनका नियंत्रण करना ज़रूरी है। लेकिन अभी BT2 कपास में पिंक बॉल वर्म भी आने लगा है, कहीं कहीं पे, हर जगह नहीं। ये एक पैकेट 450 ग्राम का 0.2 हेक्टेयर के लिए पर्याप्त है और इसके साथ जो 120 ग्राम आता है वो जो मेन कपास रहती है 450 ग्राम, उसके चारों तरफ बोया जाता है। इसकी नेट क्वांटिटी 475 ग्राम है। इसका मतलब यह है कि इसमें 120 ग्राम जो रिफ्यूजी कपास आता है वो नहीं दिया है इसके साथ में। तो इस तरह के ये न्यूजीवीडू के कपास आते हैं MCH में। ये एक और कंपनी है धान्या, जिसका कपास आता है MH 5360 करके, ये भी BT2 कपास है और ये भी मीडियम रेंज में अच्छी कंपनी है। इसका भी किसान भाई बीज लगा सकते हैं। और पैकेट के ऊपर यहाँ पे इनका ये कस्टमर केयर नंबर लिखा हुआ है, जहाँ फार्मर अगर कोई दिक्कत है तो कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी बीज की डिटेल लिखी रहती है पैकेट के ऊपर, किसान भाइयों को वो ज़रूर पढ़नी चाहिए कपास खरीदते टाइम। ये इनका कॉन्टैक्ट नंबर है जो आपको दिखाई दे रहा होगा धान्या कंपनी का, जब ये पैकेट आप ख़रीदते हैं। और इसके बारे में अगर आपको कुछ और जानकारी चाहिए तो यहाँ पे आप संपर्क कर सकते हैं। तो दोस्तों ये कुछ कंपनियाँ थी जिनके MCH में कपास आते हैं। देश के 90% भाग में लगभग MCH कपास लगाया जाता है। कुछ और कंपनियां हैं जैसे राशि आती है, श्रीराम फर्टिलाइजर एंड केमिकल आती है, अजीत सीड आता है, बायर आती है, कावेरी सीड आती है और आदित्य एग्रीटेक। ये सब कंपनियों के भी MCH कपास आते हैं, वो भी आप लगा सकते हैं। और सबसे ज़्यादा जो बाज़ार में कपास बिकता है वो राशि कंपनी का बिकता है, उसके भी पैकेट MCH में बहुत अच्छे आते हैं। तो इनमें से जो भी वैरायटी आपके बाज़ार में मिलती हो वो आप ख़रीद कर लगा सकते हैं। थोड़ा सा ध्यान आप ये रखें कि एक ही तरह का कपास ना लगाएं। अगर आपने पहले से देखा हुआ नहीं है, 2-3 कंपनियों के कपास खरीद कर लगाएं। और कोई कपास अगर आपने पहले से देखा हुआ है लगा के नहीं, तो वो उस कपास की आप ज़्यादा मात्रा लगा सकते हैं। लेकिन कभी भी ऐसा ना करें कि आप सारे एक ही तरह के कपास लगा दें, क्योंकि कभी कभी बीज में दिक्कत होती है तो वो आपके साथ नहीं होगी। ये थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। तो दोस्तों, आशा है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। आप सभी से निवेदन है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों, देखते रहिए डिजिटल खेती।